नमस्कार, NMF News देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अभिषेक पुंडीर। दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal 50 दिन जेल में रहने के बाद जेल से बाहर तो आ गए, लेकिन उनके लिए मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं, क्योंकि चुनाव प्रचार के दौरान कभी केजरीवाल कह देते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी अमित Shah के लिए वोट मांग रहे हैं, कभी कह देते हैं कि जैसे ही वो तीसरे टर्म में मोदी जी प्रधानमंत्री बनेंगे तो दो महीने के भीतर योगी आदित्यनाथ को वो हटा देंगे, और कभी Swati Maliwal के मुद्दे पर वो चुप हो जाते हैं, माइक सरका देते हैं। तो तमाम तरीके जो मुसीबतें हैं, तमाम मुसीबतें इस वक्त केजरीवाल के सर पर मंडरा रही हैं और वो उनका पीछा नहीं छोड़ रही हैं। पहले मैं आपको सुनवाता हूं एक बार कि योगी आदित्यनाथ को लेकर मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने क्या कुछ कहा है।
मोदी जी अपने लिए वोट नहीं, अमित Shah जी को प्रधानमंत्री बनाने के लिए वोट मांग रहे हैं। दूसरी बात, योगी आदित्यनाथ जी को अगर ये लोग जीत गए तो योगी आदित्यनाथ जी को दो से तीन महीने के अंदर उत्तर प्रदेश के सीएम पद से हटा।
ऐसा ही एक शिगुफा Arvind Kejriwal ने चार दिन पहले अपनी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में रोड शो के दौरान जब वो जनता से बात कर रहे थे, मीडिया से बात कर रहे थे, तब उन्होंने इन्हीं शब्दों का इस्तेमाल किया था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अमित Shah के लिए वोट मांग रहे हैं और 2025 में प्रधानमंत्री पद छोड़ देंगे, देश के नए मुख्यमंत्री बनेंगे अमित Shah, और जैसे ही मोदी तीसरे टर्म में प्रधानमंत्री बनेंगे योगी आदित्यनाथ को वो हटा देंगे, क्योंकि एकमात्र अगर अमित Shah को प्रधानमंत्री बनाने में कोई राह का कांटा है तो वो सिर्फ योगी आदित्यनाथ हैं और कोई नहीं, क्योंकि तमाम नाम उन्होंने गिनवाए कि वसुंधरा राजे को साइडलाइन कर दिया गया, रमन सिंह को साइडलाइन कर दिया गया, शिवराज सिंह चौहान को साइडलाइन कर दिया गया और तमाम तरीके के नाम उन्होंने गिनवाए। लेकिन इसके बाद केंद्रीय गृह मंत्री अमित Shah ने भी केजरीवाल को घेरते हुए केजरीवाल को उनकी असल हकीकत दिखाई है कि असल में केजरीवाल हैं क्या। एक बार गृह मंत्री अमित Shah को भी सुनिए।
तो मैं आ, हिंदी बेल्ट पे आती हूँ। जो उत्तर प्रदेश में आ, इंडिया अलायंस में एक नई जान आ गई है जब से केजरीवाल आए हैं, उनका नैरेटिव थोड़ा अग्रेसिव हो गया है, क्या ये आप मानते हैं?
अभी तो वो कोई अलग इश्यू में ही फंसे हैं, थोड़ा इनको फ्री हो जाने दीजिए, बाद में देखो क्या होता है।
पर वो जिस इशू में फंसे हैं वो राज्यसभा की मेंबर हैं स्वाति जी।
देखिए, मैं इस पर टिप्पणी करना नहीं चाहता। अगर कोई पुलिस को कंप्लेन करता है तो पुलिस उसका संज्ञान देगी, मगर मैं इतना ही कहता हूं कि अभी उनको बेचारे को जिस इश्यू में फंसे इससे निपटारा लाने दीजिए, काहे को ये सब में उलझाती है आप।
पर वो है ना 20 दिन और बाहर हैं, उन्होंने कहा है कि अगर
मगर इश्यू अभी तो चल रहा है ना, देखिए कितना चलता है।
वो कैंपेन में तो कह रहे हैं कि अगर झाड़ू पे वोट लगेगा तो उन्हें जेल जाने की जरूरत नहीं होगी।
देखिए, तो मैं तो मानता हूं कि सुप्रीम कोर्ट का स्पष्ट रूप से कंटेम्प्ट है।
गृह मंत्री अमित Shah ने कहा कि वो क्या प्रधानमंत्री बनेंगे, क्या चुनाव लड़ेंगे, जो पूरे देश भर में 22 सीटों पर मात्र चुनाव लड़ रहे हैं, वो क्या ही टक्कर देंगे। तो केजरीवाल साहब की ये असल जमीन है। एक तरफ BJP है, एनडीए गठबंधन है जो सभी सीटों पर चुनाव लड़ रहा है, 543 पर एनडीए गठबंधन, और आम आदमी पार्टी सिर्फ 22 सीटों पर चुनाव लड़ रही है। तो ये असल हकीकत है। इसके बाद मैं आपको बताऊं, बताता हूं कि आखिर में ये जो केजरीवाल ये सिगुफा छोड़ते हैं उसके पीछे की कहानी क्या है। दरअसल Swati Maliwal का मुद्दा इस वक्त चल रहा है। Arvind Kejriwal से जब Swati Maliwal के मुद्दे पर जवाब मांगा जाता है तो आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरीके से वो माइक को घुमा देते हैं और जवाब नहीं देते, जिसके बाद अखिलेश यादव अपनी जेब से एक पेपर निकालते हैं और कहते हैं कि मुद्दे और भी ज्यादा बड़े हैं, उन पर बात करनी चाहिए। हालांकि वो दो पेज खोलते हैं, इधर उधर पलटते हैं और कोई जवाब नहीं देते, ना ही कोई सवाल पूछते हैं। केजरीवाल साहब की जो आप बॉडी लैंग्वेज देखेंगे, किस तरीके से वो हाथ मसल रहे हैं, चेहरे पर उनकी हवाइयां उड़ी हैं, पसीने उनके छूट रहे हैं, जवाब उनसे देना नहीं बन रहा है, क्योंकि जो Arvind Kejriwal के पूर्व निजी सचिव थे Bibhav Kumar, उन्हें समन कर दिया गया है, पूछताछ के लिए बुलाया गया है और साथ ही Swati Maliwal के घर पर भी दिल्ली पुलिस पहुंच चुकी है पूछताछ करने के लिए कि असल में सारा मामला क्या कुछ था। तो केजरीवाल ध्यान भटकाने के लिए, Swati Maliwal वाले मुद्दे से ध्यान भटकाने के लिए आम आदमी पार्टी के जो भ्रष्टाचार के मुद्दे हैं, भ्रष्टाचार के आरोप में जो जेल काटकर मुख्यमंत्री आए हैं और अब एक महिला का जो दिल्ली के महिला आयोग के अध्यक्ष रह चुकी हैं और राज्यसभा की मौजूदा वक्त में सांसद भी हैं, उन्हीं की पार्टी की सांसद हैं, उनसे अभद्रता होती है, मारपीट होती है सिर्फ एक राज्यसभा की सीट के लिए। उस मामले को ढकने के लिए Arvind Kejriwal ने एक बार फिर से मीडिया की हेडलाइन में आने के लिए कह दिया कि योगी आदित्यनाथ को अगर मोदी प्रधानमंत्री बनते हैं तो दो महीने के भीतर वो हटा देंगे। हालांकि मैं आपको बता दूं, ये सिर्फ मीडिया में सुर्खियां बटोरने का एक तरीका है, महज हेडलाइन में आने का एक तरीका है, उससे ज्यादा और कुछ भी नहीं है, क्योंकि योगी आदित्यनाथ का उत्तर प्रदेश में जो वजूद है उसको देखते हुए कोई नहीं हटा सकता योगी आदित्यनाथ को, ना ही योगी आदित्यनाथ को हटाने के बारे में कोई सोच सकता है, क्योंकि योगी आदित्यनाथ ने यूपी में जो हुंकार भरी है, सौगंध खाई है कि 80 की 80 सीटें BJP इस बार जीतने वाली है और जिस प्रदेश से 80 सीटें जीतने वाली हो एक पार्टी, उस सूबे के मुखिया को, जिस मुखिया ने एक सेट, एक नैरेटिव सेट किया हो कि प्रदेश में काम कैसे करते हैं, प्रदेश की जनता को खुशहाल कैसे करते हैं, प्रदेश का विकास कैसे करते हैं, जो माफिया हैं, भूमाफिया हैं, उन पर लगाम कैसे लगाई जाती है, माफियाओं को कैसे खत्म किया जाता है और प्रदेश विकास की रफ्तार कैसे पकड़ता है, उसी का नतीजा है कि आज देश भर में यूपी दूसरे नंबर का सरप्लस राज्य बन चुका है टैक्स में। तो ऐसे इन सभी चीजों को देखते हुए, विकास को और उनकी कार्यशैली को देखते हुए नहीं कहा जा सकता कि योगी आदित्यनाथ को कोई भी हटाने के बारे में सोच सकता है। तो ये महज एक अफवाह है, ध्यान भटकाने की कोशिश है। केजरीवाल चाहते हैं कि Swati Maliwal वाले मुद्दे पर उनसे कोई सवाल ना पूछे, इसीलिए वो दूसरे मुद्दे की तरफ धकेल देना चाहते हैं मीडिया की सुर्खियों को कि योगी आदित्यनाथ को हटा दिया जाएगा और गृह मंत्री अमित Shah को जो है अगला प्रधानमंत्री बना दिया जाएगा। तो इस खबर पर क्या कुछ आपकी राय है, कमेंट कर जरूर बताइएगा। और साथ ही जाते जाते देखिए कि जब Swati Maliwal के बारे में Arvind Kejriwal से सवाल पूछा गया तो कैसे उनके चेहरे की हवाएं उड़ी हुई थी और माइक वो पूर्व मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश के अखिलेश यादव की तरफ घुमा देते हैं।
अरविंद जी, Swati Maliwal के मामले में अभी तक आप कुछ बोले नहीं है। आपकी ओर से आपके साथ में Swati Maliwal के मामले में अभी तक आपने कुछ कहा नहीं।
अरे उससे ज्यादा जरूरी और चीजें भी हैं, कागज हम निकाल लिए हैं।
Swati Maliwal के मामले में अरविंद जी क्या कहेंगे? अरविंद जी आज आपके साथ भी वो आए हैं, आज आपके साथ में भी आए हुए आपकी ओर से,
भाजपाई किसी के सगे नहीं है।
आप क्या बोलेंगे Swati Maliwal के मामले में, क्या बोलेंगे आप?
ये है कि भाजपाई किसी के सगे नहीं है
और जो ओवैसी साथ में घूम रहे हैं,
और भाजपाई झूठे मुकदमे लगाने वाला गैंग है।
जो ओवैसी केजरीवाल जी आपके साथ घूम रहे हैं उनके लिए क्या कहेंगे? जो ओवैसी आपके साथ में घूम रहे हैं लगातार, आप क्या कहेंगे?
हाँ बोल दो।
संजय जी आपने बात कही थी, आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात कही।
हाँ मैं बोल रहा हूँ, बोल रहा हूँ, बोल रहा हूँ।
तो Arvind Kejriwal के पास जवाब नहीं है। एक शब्द Arvind Kejriwal के मुंह से नहीं फूटा कि Swati Maliwal के मुद्दे पर वो एक शब्द भी बोल दें। अखिलेश यादव ने भी बहाने की बहाना भरने की कोशिश की लेकिन नहीं भर पाए। उसके बाद माइक थमा दिया गया संजय सिंह को, जिन्होंने मणिपुर की बात की, प्रज्वल रेवन्ना की बात की, दिल्ली में जंतर मंतर पर बैठी महिला पहलवानों की बात की, लेकिन नहीं बात की संदेश खाली की, नहीं बात की राधिका खेड़ा की, कैसे कांग्रेस के प्रवक्ताओं ने उनके साथ, कांग्रेस के नेताओं ने उनके साथ बर्बरता की, और नहीं बात की Swati Maliwal की, किसी ने कोई जवाब नहीं दिया। तो ये दोहरे चरित्र वाले नेता हैं, दोहरे दोहरी राजनीति करने वाले नेता हैं, इन पर ध्यान रखिएगा, गौर करिएगा। और पूरी खबर पर क्या कुछ आपकी राय कमेंट कर जरूर बताइएगा। नमस्कार।